साल 2022 में टीवी एक्टर सचिन श्रॉफ ने तारक मेहता का उल्टा चश्मा में तारक मेहता के रूप में एंट्री ली थी। उन्होंने शैलेश लोढ़ा को रिप्लेस किया था। सचिन की माने तो बॉबी देओल के कहने पर उन्होंने तारक के लिए हामी भरी थी। दरअसल सचिन और बॉबी ने एक साथ वेब सीरीज आश्रम में काम किया है। शूटिंग के दौरान दोनों की दोस्ती हुई और अब तक कायम है। दैनिक भास्कर को दिए गए एक इंटरव्यू में एक्टर कहते हैं, बॉबी मेरे अच्छे दोस्त हैं, करीब पाँच साल हो गए हैं, हम एक दूसरे से संपर्क में हैं। आश्रम थ्री की शूटिंग के दौरान मुझे तारक मेहता के लिए कॉल आया था। मैंने बॉबी से इस बारे में डिस्कस किया था। उन्होंने कहा था, सचिन ये बहुत अच्छा शो है, आपको ये ज़रूर करना चाहिए, आप जाइए मेकर्स से मिलिए। मैंने उनकी ये सलाह मानकर शो के मेकर्स से मीटिंग की थी। बस फिर क्या, आज मैं इस शो का हिस्सा हूँ। बॉबी देओल के बारे में सचिन आगे बताते हैं, बॉबी नेचुरल एक्टर है। सच्चाई ये है कि उन्हें एक्टिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। उनका चेहरा काफ़ी मासूम सा है। ऐसे में जब वो नेगेटिव रोल निभाते हैं तो खुद को पूरी तरह से ट्रांसफॉर्म कर देते हैं, जैसे उन्होंने फिल्म एनिमल में किया था। ये एक एक्टर के लिए बहुत बड़ी जीत है। ट्रांसफॉर्मेशन के मामले में बॉबी ने महारत हासिल की है।